मेरे प्यारे बच्चों, Happy New year. आप सभी को नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएँ। मैं ईश्वर से कामना करता हूँ नया साल 2022 आपके जीवन में खुशियाँ लाए, आपके एक सुखद जीवन की शुरुआत हो। आपको 2022 में अच्छी medical college में mbbs या फिर अन्य course करने का मौका मिले और आप एक अच्छे डॉक्टर बनकर समाज व देश की सेवा करें। और हमें आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आप 2022 में अवश्य सफल होंगे, क्योंकि विश्वास पर तो दुनिया ही कायम है। आइए हम प्रण लेते हैं कि 2022 में काफी मेहनत करेंगे। 2022 का एक एक दिन हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। हम हमारा और हमारे पेरेंट्स का सपना पूरा करेंगे। बच्चों, मैंने मेरी इस 50 साल की उम्र में इंसान के जीवन में बहुत कुछ उतार चढ़ाव होते देखे हैं और मैंने मेहनत से झोंपड़ी को भी महल बनते देखा है। मेरे को इस सफर में पत्थरों में भी हीरे नजर आए हैं। मैंने असंभव को भी संभव होते देखा है। हमारी जिंदगी को सुखमय बनाने में ईश्वर का जितना बड़ा योगदान होता है, उससे ज्यादा कहीं अपना खुद का योगदान होता है। तो आइए एक लक्ष्य और दृढ़ निश्चय के साथ 2022 की शुरुआत करते हैं। अब बात करेंगे हम नीट यूजी व पीजी की counseling के बारे में। जो रेजिडेंट डॉक्टर की स्ट्राइक थी वो खत्म हो चुकी है। 29 दिसंबर की जो यूनियन हेल्थ मिनिस्टर की और रेजिडेंट डॉक्टर्स के साथ मीटिंग हुई थी, उसमें यूनियन हेल्थ मिनिस्टर इस बात पर एग्री हुए हैं कि सिक्स्थ ऑफ जनवरी 22 से पहले सुप्रीम कोर्ट में counseling की रिपोर्ट सबमिट कर दी जाएगी। जो कमेटी की रिपोर्ट है वो सबमिट कर देंगे और सिक्स्थ ऑफ जनवरी की हियरिंग के बाद counseling स्टार्ट हो जाएगी, ऐसा उन्होंने आश्वासन दिया है और counseling शेड्यूल भी जारी कर दिया जाएगा। तो हम आशा कर रहे हैं कि counseling 7 या 8 जनवरी तक स्टार्ट हो जाएगी। अभी काफी लोगों का ये मानना है कि आखिर रेजिडेंट डॉक्टर्स की स्ट्राइक का क्या मतलब निकला। तो सबसे बड़ा फायदा तो ये हुआ कि अब जो सिक्स्थ ऑफ जनवरी 22 को हियरिंग होगी उसमें ये डिसीजन अवश्य आ जाएगा और counseling स्टार्ट हो जाएगी, जल्दी ही counseling स्टार्ट हो जाएगी। इसमें और कोई डिले नहीं होगा, और ज्यादा डिले नहीं होगा। दूसरी बात यह है कि अभी रेजिडेंट डॉक्टर और ज्यादा स्ट्राइक नहीं कर सकते थे, क्योंकि इसमें आमजन को ही काफी प्रॉब्लम हो रही थी। इसमें डॉक्टर को बहुत कुछ सेक्रीफाइस करना होता है। जब एक पेशेंट के पास डॉक्टर जाता है तो पेशेंट उसको भगवान मानता है, उसकी आँखों में, पेशेंट की आँखों में वो डॉक्टर एक भगवान जैसा रूप में उस पेशेंट को नजर आता है वो डॉक्टर।
तो अभी ये सिक्स्थ ऑफ जनवरी के चार पाँच दिन ही बाकी रह गए, counseling तो इसी डेट के बाद ही स्टार्ट होनी थी। तो मेरा ये मानना है कि ये counseling सेवन और एट जनवरी के नियर बाई स्टार्ट हो जाएगी। तो जैसे ही ये counseling स्टार्ट होगी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे, जैसे ही इसका शेड्यूल पब्लिश हो जाएगा हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। वीडियो के अंत में आपसे फिर दो हज़ार बाईस की आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। मिलेंगे नए वीडियो में नई अपडेट के साथ में। Happy new year.